हाईजोक के बाद प्लेन हो जायगा क्रैश इन सब के बीच कैसे बच निकलेंगे सवी और वीनुू जी हां दोस्तों स्टावपलस के सीरियल गूमे किसी के प्यार में को लेकर लेटेस्ट कबरें सामने आ रहे हैं कि सभी और वेनु जो हैं प्लेन में से बच निकलेंगे लेकिन वो कैसे इतना बड़ा मिले कर कैसे होगा क्योंकि आप देख रहे हैं कि किस तरह से गुंडों ने सई के सर पे बंदूग तानी हुई है साथी विराट भी खुद को सरेंडर कर चुगा है क्योंकि विराट को कु जा रहा है कि भवानी आगे तक भी जिंदा रहेगी क्योंकि भवाणी ने खुद ये बात अपने लेटेस्ट इंटर्विय में कहीं थी उन्होंने कहा था कि भवानी कर्दार जो है वह कभी खत्व नहीं होगा जब तक यसी इरल है तब तक भवाणी कागों भी रहेंगी त तो अपने जान जोखिम में तारी चुकी है क्योंकि सई ने सब को गुंडों से बचाना चाहा था सई को लगा कि वह एक बहादूर पलस वाले की बेटी है तो वह भी बहुत बहादूर है लेकिन सई ने इन गुंडों को समझा नहीं क्योंकि गुंडे जो हैं बहुत खदरनाक हैं वहीं बात करें विराट की तो आप देख सकते हैं विराट जो है कंट्रोल रूम में सब कुछ कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है लेकिन ऐसा लग रहा है कि सब कुछ विराट के अंडर से आउट आफ कंट्रोल होता जा रहा है वहीं सत्या को भी आप देख सकते हैं सत् और वेनायक बड़े हो जाएंगे जनरेशन लीफ होगा जिसके बाद फैंस भी बहुत एकसाइटेट होने वाले हैं लेकिन आपको पता दें सत्य क्या होगा क्या सत्य जो है वह भी प्लेन क्रेश में मारा जाएगा बल्ग खबरे तो यही है जो जो से बाहर जाना चाहते थे उनके लिए एक हास मौका है क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो कि सीरियल को अलविदा कहना चाहते हैं लेकिन कौन कब कैसे और कितने लोग से बाहर होंगे यह जब लीफ का प्रोमो आएगा तब ही पता चलेगा लेकिन यह तो तरह है कि साही और विराट अब इस सीरियल में कभ करके बताईएगा फलाल इस लीडियो में इतना ही टीवी बॉलिवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेच पर देख रहे हैं तो जल्दी से से भी फॉलो कर दीजे